दुर्ग ज़िले के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र धमधा के अस्पताल परिसर में ड्यूटी के दौरान कर्मचारियों द्वारा शराब पीने और अश्लील चर्चा करने का वीडियो वायरल हुआ। इस पर संज्ञान लेते हुए दुर्ग सीएमएचओ डॉक्टर मनोज दानी ने दो कंप्यूटर ऑपरेटरों को सेवा से हटाने और सरकार सरकारी कर्मचारियों को निलंबित करने का भी आदेश जारी किया। गौरतलब है कि इस वायरल वीडियो में जीवनदीप समिति द्वारा नियुक्त कंप्यूटर ऑपरेटर आदित्य राजपूत सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के अस्पताल परिसर में ड्यूटी समय के दौरान शराब पीते और अस्पताल में कार्यरत एक महिला नर्स पर अश्लील टिप्पणी करते हुए नज़र आ रहे हैं। नियमित कर्मचारी के तौर पर कार्यरत फार्मासिस्ट प्रमोद जोशी उनका साथ देते नज़र आ रहे हैं। दिन दहाड़े इस घटना का वीडियो वायरल होने के बाद ड्यूटी डॉक्टरों के साथ साथ अफसरों में भी हड़कंप मच गया है। बता दें कि दुर्ग ज़िले के मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर मनोज दानी ने तत्काल संज्ञान लेते हुए तीनों कर्मचारियों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए निलंबन और सेवा समाप्ति के आदेश भी जारी किए। जिला मुख्य चिकित्सा और स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर मनोज दानी ने बताया कि मामले में बीएमओ धमधा द्वारा जाँच टीम गठित की गई थी और जाँच रिपोर्ट के आधार पर एक नियमित कर्मचारी को निलंबित भी कर दिया गया है। साथ ही दो अन्य कर्मचारियों के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए बीएमओ धमधा को पत्र जारी किया गया है।